सोनिल सिट्टी की बेटी आत्या सिट्टी लंबे समय से क्रिकेटर कील राहूल को डेट कर रही है दोनों अकसर एक दूजे के साथ प्वालीटी टैम बिताते नजर आ चुके है कल यानी वेलेंटाइन डे पर राहूल ने एक बार फिर से आत्या सिटी पर प्यार लुटाया है 14 फरवरी को वेलेंटाइन डे के मौके पर केल राहूल ने आत्या सिटी के साथ एक मिरर सेर्फी शेर की है इस फोटो में दोनों का चहरा बलर नजरा रहा है आथिया सेटी वाइट टीशिट और ब्लैक जिंस में दिख रही है वही राहूल वाइट टीशिट के साथ ग्रे पेंट में नजरा रहे है इस फोटो को शेयर करते हुए क्रिकेटर केल राहूल ने केप्शन में लिखा Happy Love Day इस पोस्ट पर रिपलाई करते हुए आथिया सेटी ने हार्ट की इमोजी शेयर की है हाला कि राहूल की इस पोस्ट पर लोगों ने उन्हें पुलवामा डे की याद दिलाई एक सक्स ने कमेंट करते हुए लिखा आज काला दिन है पुलवामा डे वहीं एक और सक्स ने कमेंट करते हुँ लिखा पुलवा मैं एटेक याद नहीं बता दे कि इससे पहले आतिया सेटी ने 4 फरवरी 2022 को अपने इंस्टा हैंडल पर कुछ तश्विरे शेयर की थी जिसमें वो ब्लैक हुडी के साथ डैनिम जिंस में पूस देती नजर आई थी आतिया सेटी की इस फूटो पर केल राहूल ने कमेंट करते हुँ लिखा था अच्छी हुडी दरसल आतिया सेटी ने इस फूटो में जो हुडी पहनी है वैसे ही हुडी केल राहूल के पास भी है इसलिए लोगों को लगा कि आतिया ने राहूल की हुडी पहन कर ही फूटो की च्वाई है बनादे की आतिया सेटी और केल राहूल एक कॉमन फ्रेंट के जिरिये मिले थे और यही से दोनों की बीच नजदी क्या बढ़ने लगी थी वैसे दोनों ने अब तक इस रिस्ते को लेकर खुल कर कुछ भी कबूल नहीं किया है अप्रेल 2021 में केल राहूल के बड़ दे पर आतिया सेटे ने अपनी और केल राहूल की एक फोटो शेयर करते हुए दिल की बात कही थी उन्होंने कैप्शन में लिखा था हैपी बड़ दे माई पॉर्सन इसके साथ आतिया सेटे ने हार्ट की इमोजी शेयर की थी कुछ साल पहले कियल राहुल और आथिया सेटी नियूर पर थाइलेंड गए थे यहां दोनोंने साथ में खूब एंजो किया और इसके बाद ही इनके अफेर की खबरे मीडिया में सुर्खिया बनी सुनेल सेटी से जब एक इंटर्विव के दोरान बेटी के अफेर को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा था अब समय बदल गया है मुझे बच्चों की पसंद पता है वक्फरंट की बात करें तो आथिया सेटी अब तक हीरो, मुकरबा, नवाब जादे और मोती चूर चकना चूर जैसे फिल्मों में नजरा आचुकी है आथिया सेटी जल्द ही फुटबॉल प्लेयर अप्शन आसे की बायो पिक में नजराने वाली है अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, ऐसा ही नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे